डियर स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम छठे पाठ का अंतिम पॉइंट, जिसका नाम है उत्सर्जन, उत्सर्जन के बारे में अपन समझेंगे। और इस वीडियो में मुख्य रूप से मानव में उत्सर्जन किस प्रकार से होता है उसकी अपन जानकारी प्राप्त करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। हम चर्चा कर चुके हैं कि जीव प्रकाश संश्लेषण तथा श्वसन में जनित वर्ज्य गैसों से कैसे छुटकारा पाते हैं। देखिए, हमने पादपों में होने वाले प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया के बारे में समझा था कि पौधे प्रकाश की उपस्थिति में भोजन बनाते हैं और O2 gas बनती है, ऑक्सीजन गैस बनती है। तो प्रकाश संश्लेषण में जो पत्तियों में ऑक्सीजन गैस बनी है उस गैस को वो बाहर निकालते हैं वायुमंडल में। और श्वसन के दौरान, श्वसन के दौरान चाहे पौधे हों या जंतु हों, सभी श्वसन क्रिया में ऑक्सीजन गैस लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड गैस छोड़ते हैं, तो CO2 gas को बाहर निकालते हैं। तो यहाँ पर श्वसन के दौरान जो बनने वाली CO2 gas है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस है, ये इनके लिए किसी काम की नहीं है, इसलिए इस CO2 gas को शरीर से बाहर निकाला जाता है। और जो शरीर के अंदर कोई पदार्थ हो या गैस हो जो किसी काम का नहीं है, उसे अपन वर्ज्य पदार्थ कहते हैं। क्या कहते हैं? वर्ज्य पदार्थ या अपशिष्ट पदार्थ बोल दीजिए, जो कि शरीर के लिए हानिकारक होता है। तो श्वसन के दौरान बनने वाली जो CO2 gas है वो हमारे लिए हानिकारक है, उसको बाहर निकाला जाता है। तो इन गैसों से कैसे छुटकारा पाया जाता है, ये हमने श्वसन वाले पॉइंट में पढ़ा था कि जो कोशिकाओं में CO2 gas बनती है वो किस प्रकार से शिरा फिर महाशिरा से होते हुए हृदय के द्वारा फेफड़ों में पहुंचती है और फेफड़ों में जो वायु कुपिकाएं हैं वो उसको बाहर निकाल देती हैं। आगे लिखा कि अन्य उपापचयी क्रियाओं में जनित, अन्य उपापचयी क्रिया यानी कि शरीर में होने वाली और भी बहुत सारी क्रियाएं हैं, उसमें जो अपशिष्ट पदार्थ बनते हैं वो होते हैं नाइट्रोजन युक्त, यानी कि उनमें नाइट्रोजन होता है। कहने का मतलब मुख्य रूप से जो अपन उत्सर्जन की परिभाषा समझेंगे, उत्सर्जन के बारे में अपन पढ़ने जा रहे हैं, तो उत्सर्जन में ऐसे अपशिष्ट पदार्थ जो नाइट्रोजन युक्त होते हैं वो ही उत्सर्जित पदार्थ कहलाते हैं, यानी कि उसमें नाइट्रोजन होना जरूरी है। ठीक है, मुख्य रूप से है ये। वैसे तो CO2 जो गैस बाहर निकलती है श्वसन के दौरान वो भी उत्सर्जित पदार्थ है और फेफड़े भी हमारे उत्सर्जी अंग हैं, परंतु मुख्य रूप से अपन बात करें शरीर के अंदर नाइट्रोजन युक्त जो पदार्थ होते हैं वो मुख्य उत्सर्जी पदार्थ होते हैं। तो हमारे शरीर में जो होने वाली उपापचयी क्रियाएं हैं उससे जो नाइट्रोजन युक्त अपशिष्ट पदार्थ बनते हैं उनको निकालना आवश्यक है, क्योंकि वो हमारे शरीर के लिए बहुत ही घातक हैं, बहुत ही हानिकारक हैं।
वह जैव प्रक्रम जिसमें इन हानिकारक उपापचयी वर्ज्य पदार्थों का निष्कासन होता है उत्सर्जन कहलाता है। तो देखिए, आपको पहले इस उत्सर्जन की परिभाषा को याद करना है कि उत्सर्जन किसे कहते हैं, क्योंकि इस टॉपिक में से बड़े क्वेश्चन भी आते हैं, तो बड़ा क्वेश्चन टुकड़ों में आता है। जैसे मान लीजिए उत्सर्जन किसे कहते हैं, मानव उत्सर्जन का नामांकित चित्र बनाइए और मानव उत्सर्जन की प्रक्रिया को समझाइए या सचित्र वर्णन कीजिए। तो इस प्रकार से टुकड़ों में प्रश्न आते हैं तो हमें इनका आंसर भी टुकड़ों में देना होता है। तो पहला है कि उत्सर्जन क्या है या उत्सर्जन किसे कहते हैं, तो आपको यहां से इसको याद करना है। वह जैव प्रक्रम जिसमें इन, देखो इनका मतलब यहां पर क्या है, नाइट्रोजन युक्त पदार्थ, ये इन है यहां पर, ठीक है ना, इनको यहां, यहां लिख लीजिएगा कि वह जैव प्रक्रम जिसमें नाइट्रोजन युक्त पदार्थ क्या ये हानिकारक है, ठीक है, हानिकारक उपापचयी वर्ज्य पदार्थों का निष्कासन होता है, किनका, नाइट्रोजन युक्त वर्ज्य पदार्थों का निष्कासन होता है, उसे उत्सर्जन कहते हैं, ठीक है। विभिन्न जंतु इसके लिए विविध विधियां यानी कि युक्तियां होती हैं, अलग-अलग जंतुओं में इसके लिए अलग-अलग प्रोसेस होती हैं, अलग-अलग अंग होते हैं। जैसे मनुष्य की बात करें तो मनुष्य के अंदर क्या है, वृक्क होते हैं, जैसे अपन किडनी भी कहते हैं या फिर गुर्दे भी कहते हैं। तो अलग-अलग जंतुओं में अलग-अलग विधि युक्तियां भी हैं, प्रोसेस भी अलग-अलग है, क्योंकि उनके अंग भी अलग-अलग हैं, उत्सर्जीय अंग अलग-अलग होते हैं। बहुत से एक कोशिकीय जीव जैसे अमीबा है, पैरामीशियम है, यूग्लिना है, एक कोशिकीय जीव है। इन अवशिष्टों को शरीर की सतह से जल में विसरित कर देते हैं, यानी कि विसरण के द्वारा, क्योंकि एक कोशिकीय जीव है तो इसके चारों तरफ जो पानी है, ठीक है, और ये इस जीव के शरीर के अंदर इसकी मात्रा जब ज्यादा हो जाती है तो ये अधिक से कम की ओर बाहर निकल जाता है। विसरण किसे कहते हैं? जब पदार्थ हैं वो अपनी अधिक सांद्रता से कम सांद्रता की ओर गति करते हैं तो उसको विसरण कहते हैं। तो एक कोशिकीय जीव अपने शरीर से जो नाइट्रोजन युक्त अपशिष्ट पदार्थ हैं उनको शरीर से कैसे बाहर निकालते हैं? विसरण के द्वारा, ठीक है। क्योंकि मनुष्य बहुकोशिकीय जंतु है इसलिए इसमें विसरण तो हो नहीं सकता, क्योंकि सब, सभी कोशिकाएं हमारी पर्यावरण के वातावरण के संपर्क में नहीं है। शरीर के अंदर बहुत सारी कोशिकाएं हैं, अपना शरीर अरबों खरबों कोशिकाओं से बना है, तो विसरण तो अपने अंदर नहीं होगा। सीधा अपन उत्सर्जित पदार्थों को बाहर निकाल नहीं सकते हैं। त्वचा मुख्य रूप से काम करती भी है, क्योंकि पसीने के रूप में कुछ अपशिष्ट पदार्थों को बाहर निकालती भी है, लेकिन वो विसरण नहीं है, ठीक है। वो भी अपने जो है प्रक्रिया तापमान को नियंत्रित करने के लिए पानी को बाहर निकाला जाता है, जिसके साथ में अपशिष्ट पदार्थ भी निकल जाते हैं और वो पसीना बन जाता है। जैसे हम अन्य प्रकरण में देख चुके हैं, बहुत जो जटिल कोशी जटिल होते हैं, बहुकोशिकीय जंतु हैं, जटिल बहुकोशिकीय जीव इस कार्य को पूरा करने के लिए विशिष्ट अंगों का उपयोग करते हैं। जैसा कि मैंने बताया, मनुष्य के अंदर वृक्क होते हैं, किडनियां होती हैं जो ये काम करती हैं।
तो इस प्रकार से हमने यहाँ पर देखा कि उत्सर्जन क्या है और एक कोशिकीय और बहुकोशिकीय जीव जो है वो किस प्रकार से उत्सर्जन का कार्य करते हैं, शरीर से अवशिष्ट पदार्थों को बाहर निकालते हैं। तो चलिए अपन शुरुआत करते हैं मानव में उत्सर्जन के बारे में। देखिए, मानव में उत्सर्जन के बारे में अपने दो प्रश्न बनते हैं। एक तो मानव उत्सर्जन तंत्र का नामांकित चित्र बनाते हुए सचित्र वर्णन कीजिए। दूसरा जो इसमें क्वेश्चन बनता है वो बनता है अपने अगले पेज पर कि मानव वृक्क की संरचनात्मक और क्रियात्मक जो इकाई है इसको अपन वृक्काणु कहते हैं। तो वृक्काणु बोल दीजिए, नेफ्रॉन बोल दीजिए। नेफ्रॉन की संरचना का नामांकित चित्र बनाते हुए उसका वर्णन कीजिए। तो ये दो क्वेश्चन बनते हैं, अपन यहाँ पर इन दोनों के बारे में विस्तार से समझेंगे। तो चलिए पहले, पहले अपन बात करते हैं कि मानव में उत्सर्जन जो है उसके बारे में। मानव के उत्सर्जन तंत्र, ये जो किडनी आपको दिखाई दे रही है चित्र में, ये मुख्य उत्सर्जी अंग है, ठीक है। और यहाँ पर इसमें जो दो नलिका निकलती हैं, मूत्र वाहिनियां हैं, ये भी इसी का भाग है, उत्सर्जन तंत्र का भाग है। और दोनों ये मूत्र वाहिनियां जहां जिस संरचना में खुलती हैं उसे कहते हैं मूत्राशय। इसमें मूत्र एकत्रित होता है और फिर इसको शरीर से बाहर निकाल दिया जाता है। तो यहाँ पर मुख्य रूप से दोनों वृक्क यानी कि किडनियां, ये मूत्र वाहिनी, दोनों मूत्र वाहिनियां और ये मूत्राशय, ये मिलकर के उत्सर्जन तंत्र का निर्माण करती हैं, ठीक है। यदि एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि उत्सर्जन तंत्र का सचित्र वर्णन कीजिए तो आपको ये चित्र बनाना है। ये बाहर से आपको ये संरचना बनाने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। आपको केवल अंदर वाले जो ना दोनों वृक्क इस प्रकार से दोनों से नलिका निकल रही है, ये ठीक है ना, ये बना दीजिएगा मूत्रवाहिनियां, ये मूत्राशय और ये बाहर इसका निकलना, ये आपको बनाना है। इसका नामांकित करना है। जैसे ऊपर से जो नलिकाएं आ रही हैं, ये बाईं वृक्क धमनी, दो दो धमनी है, ठीक है ना, और बाईं वृक्क शिरा, ये यहाँ पर देखो दिखा रखा है इसमें चित्र में, ये शिरा, ठीक है, ये धमनी। इसी प्रकार से ये यहाँ पर लिखा महाधमनी, और ये मूत्र वाहिनियां जो है बाईं और दाईं, जैसे ये जो भाग हो इधर वाला बायां वृक्क, ठीक है, और ये दायां वृक्क, ठीक। तो इस प्रकार से आपको जो नाम लिखने हैं, और ये मूत्राशय नाम इस प्रकार से हो जाएगा, और ये मूत्र मार्ग, ये सारी संरचनाएं आपको बनानी है और चित्र इसका बनाना है। अब इसका वर्णन कहां से करना है, इसका सचित्र वर्णन के बारे में पूछेगा तो वर्णन के लिए आपको यहां से करना है कि मानव के उत्सर्जन तंत्र में एक जोड़ा वृक्क, जोड़ी या जोड़ा बोल दीजिए, एक जोड़ी है ये, ठीक है। क्या वृक्क है? वृक्क यानी कि जिसको किडनी भी कहते हैं अंग्रेजी में, या गुर्दा भी कहते हैं। एक मूत्रवाहिनी यानी कि एक जोड़ी मूत्रवाहिनी है, एक मूत्रवाहिनी यह है, एक मूत्रवाहिनी यह है, ठीक है। और एक मूत्राशय, मूत्राशय सिर्फ एक होता है, ये रहा, और एक मूत्र मार्ग होगा, ठीक है। आगे मूत्र को बाहर निकालने के लिए जो मूत्र मार्ग होता है वो होता है।
वृक्क उदर में रीढ़ की हड्डी, उदर यानी कि पेट में, अपने पेट में जो रीढ़ की हड्डी है पीछे की तरफ, रीढ़ की हड्डी के दोनों ओर स्थित होते हैं। देखो यहाँ पर ये जो रीढ़ की हड्डी है बीचों बीच, ठीक है, इसके दोनों तरफ यानी कि एक तो बाएं तरफ और एक दाएं तरफ, दोनों तरफ होते हैं पेट में, उदर में। ऊपर का जो भाग है वो तो छाती या सीना होता है, और इसके जो नीचे का ये जो भाग है ये क्या अपना पेट है या जिसको उदर भी कहते हैं। वृक्क में मूत्र बनने के बाद मूत्र वाहिनी में होता हुआ मूत्राशय में आ जाता है। देखो मूत्र जो है उसका निर्माण, देखो दो चीजें हैं, मूत्र का निर्माण जो है वो तो होगा वृक्क में या किडनी में, ठीक है, वृक्क में मूत्र का निर्माण होता है। अब ऊपर अपन ने पढ़ा था कि ये जो नाइट्रोजन युक्त अपशिष्ट पदार्थ है, तो देखो अपने पाचन तंत्र पढ़ा था, पाचन तंत्र में एक ग्रंथि है जिसका नाम है वृक्क, सॉरी यकृत, क्या नाम है, यकृत, जिसको अपन लीवर भी कहते हैं। क्या कहते हैं, यकृत यानी कि लीवर, ठीक है ना। ये जो यकृत है, लीवर है, इस यकृत के अंदर यूरिया बनती है। क्या बनती है, यूरिया। और यूरिया में नाइट्रोजन होता है, तो नाइट्रोजन युक्त अपशिष्ट पदार्थ जो बना है वो तो बनता है यकृत में। कहां बनता है, यकृत में, याद रखिएगा इस चीज को। और ये रक्त के अंदर घुल करके, ये यूरिया रक्त में घुल करके कहां पहुंचेगी, दोनों किडनियों के पास पहुंचेगी, दोनों वृक्क के पास पहुंच जाएगा, बाएं वृक्क के पास और दाएं वृक्क के पास। क्योंकि रक्त के अंदर ये जो यूरिया घुली हुई है, इस यूरिया को रक्त से अलग करना है, तो यहां पर इसको अलग करने के लिए जो वृक्क है, उन वृक्क के अंदर पाए जाने वाले जो इकाई है जिसका नाम है नेफ्रॉन या वृक्काणु, इन वृक्क के अंदर जो नेफ्रॉन और वृक्काणु होते हैं वो यूरिया को रक्त से अलग कर देते हैं और मूत्र बनाते हैं। तो मूत्र का निर्माण तो हमेशा होगा वृक्क के अंदर, ठीक है, याद रखिएगा। और यूरिया का निर्माण होता है यकृत में, जिसको लीवर कहते हैं अपन, ठीक है, दो बातें हैं। तो यहाँ जो यूरिया बनी है लीवर के अंदर, वो रक्त के अंदर घुल करके यहाँ किडनियों के पास पहुंचती है, और ये दोनों किडनियां क्या करती हैं, दोनों किडनियों के अंदर जो वृक्काणु या नेफ्रॉन है वो रक्त से यूरिया को अलग कर देते हैं और मूत्र बनाते हैं, और मूत्र को बाहर मूत्र वाहिनियों से मूत्राशय में भेज दिया जाता है, ठीक है, ये पूरी प्रक्रिया है। तो क्या लिखा है, वृक्क में मूत्र बनने के बाद मूत्र वाहिनी में होता हुआ मूत्राशय में जाता है, यानी कि वृक्क के अंदर जो वृक्काणु नेफ्रॉन है उन्होंने मूत्र बनाया, ठीक है, और ये मूत्रवाहिनी से होता हुआ मूत्राशय में पहुंच गया, तथा यह यहाँ तब तक एकत्रित रहता है जब तक मूत्र मार्ग से यह निकल नहीं जाता है। यानी कि इस मूत्राशय के अंदर ये मूत्र जो है वो एकत्रित रहता है, स्टोर रहता है, और जब कभी ये पूरा भर जाता है तो अपने मस्तिष्क द्वारा संदेश भेजे जाते हैं कि आपको मूत्र बाहर उत्सर्जित करना है, तो अपना मूत्र बाहर उत्सर्जित कर सकते हैं।
तो इस प्रकार से पूरी इसके संरचना है। आगे लिखा मूत्र किस प्रकार तैयार होता है? तो देखो मूत्र जो तैयार होना है उसके लिए अपन ये बताया था कि ये जो किडनियों में तैयार होता है, तो किडनियों के अंदर जो पाए जाने वाले जो वृक्काणु या नेफ्रॉन है वो ये काम करते हैं। तो वृक्काणु या नेफ्रॉन जो है उसकी संरचना अगले पेज पर दी गई है। देखो ये वाली संरचना है, ये आपको समझनी है, ठीक है। तो चलिए पहले थोड़ा समझते हैं अपन क्या लिखा है। मूत्र बनने का उद्देश्य रुधिर से, रुधिर में से वर्ज्य पदार्थों को छानकर बाहर करना है। यानी कि मूत्र क्यों बनाया, अभी मैंने बताया हमारा जो लीवर है, यकृत है, उसमें यूरिया बनी। यूरिया क्या है? नाइट्रोजन युक्त वर्ज्य पदार्थ या उत्सर्जी पदार्थ है, अपशिष्ट पदार्थ है। वो रक्त में जो यूरिया घुल गई है उस यूरिया को रक्त से अलग करना है, क्योंकि यूरिया किसी काम की नहीं है, हानिकारक पदार्थ है। इसलिए यहाँ पर उनको छानने की जरूरत है, यानी कि छान कर लिखा ना, छानना यानी कि रक्त में से यूरिया को छानने का काम कौन करेंगे? वृक्काणु करेंगे, नेफ्रॉन करेंगे, जो कि हमारी किडनियों में होते हैं, ठीक है। अब देखो यहाँ पर एक एग्जाम्पल और दिया गया है, जैसे फुफ्फुस जो फेफड़े हैं उन फेफड़ों में जो CO2 gas है वो रुधिर से अलग हो जाती है। जो वायु कुपिकाएं हमने पढ़ी थी, देखिए आपको मैं ले चलता हूं उसी पेज पर, ये रहा हमारे फेफड़े, ठीक है। और फेफड़ों में ये जो भाग आपको दिखाया गया बटा करके, ये वायु कुपिका है ना। इन वायु कुपिकाएं क्योंकि रक्त नलिकाएं जुड़ी होती हैं और इन वायु कुपिकाओं में जो CO2 gas है वो यहाँ पहुंचती है ना, इस सतह से ये CO2 gas विसरण के द्वारा अंदर पहुंचती है और यहाँ से फेफड़ों से होते हुए बाहर निकाली जाती है, ठीक है। तो यहाँ पर इसका एग्जाम्पल दिया गया है समझने के लिए। तो देखिएगा क्या लिखा है कि फेफड़ों में जो CO2 gas है वो रुधिर से अलग हो जाती है, जबकि नाइट्रोजन युक्त पदार्थ जैसे यूरिया या यूरिक अम्ल वृक्क में रुधिर से अलग कर लिए जाते हैं। यानी कि फेफड़ों में तो CO2 अलग होती है और जो नाइट्रोजन युक्त अपशिष्ट पदार्थ है यानी कि जो यूरिया है, मुख्य रूप से हमारे शरीर में क्या होती है? यूरिया। कुछ जंतुओं में यूरिक अम्ल होता है, कुछ जंतुओं में अमोनिया होती है, ठीक है। ये मुख्य रूप से तीन उत्सर्जी पदार्थ होते हैं। तो मानव शरीर की बात की जाए कि मनुष्य शरीर में मुख्य नाइट्रोजन युक्त अपशिष्ट पदार्थ कौन सा होता है? यूरिया होती है। क्लियर, ये इसका आंसर होता है। तो नाइट्रोजन युक्त जो वर्ज्य पदार्थ है, उत्सर्जी पदार्थ है, जैसे यूरिया या यूरिक अम्ल है, वो वृक्क में किडनी के अंदर जो है रुधिर से अलग कर लिए जाते हैं और अलग करने को अपन कहते हैं निस्यंदन। क्या कहते हैं? क्योंकि छानने की जो प्रक्रिया है, नाम था छानना, ठीक है। जिस प्रकार से अपन चाय छानते हैं ना, चाय से चाय पत्ती अलग हो जाती है और चाय अलग कर ली जाती है, तो उसी प्रकार से यहाँ पर छानने का जो काम है, फिल्टर करने का जो काम है, वो वृक्काणु करेंगे, नेफ्रॉन करेंगे। यह कोई आश्चर्य की बात नहीं कि वृक्क में आधारी निस्यंदक, निस्यंदन एकक, देखो निस्यंदन एकक की जो बात हो रही है, इनकी जो इकाई होती है वृक्क की इकाई, जिस प्रकार से फेफड़ों की इकाई है वायु कुपिका, क्योंकि ये सबसे छोटा आगे से आगे जो श्वास नली है वो श्वसनिकाओं में, श्वास नली में बढ़ जाती है। सबसे अंतिम जो भाग इसका होता है वो वायुकूपिका होता है। फेफड़ों की बात हो रही है। इसी प्रकार से वृक्क की जो इकाई है वो होती है वृक्काणु या नेफ्रॉन। क्या होती है? वृक्काणु या नेफ्रॉन। ठीक है, ये याद रखिएगा, सीधा क्वेश्चन आता है, वृक्क की संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई क्या है या एकक क्या है? एकक बोल दीजिए, इकाई बोल दीजिए, एक ही बात है। तो वो होता है वृक्काणु या नेफ्रॉन। ये काम करते हैं छानने का, वृक्क नहीं करता, वृक्क में पाए जाने वाले वृक्काणु करते हैं। ठीक है, तो ये इसकी इकाई हो जाती है। तो आगे लिखा है कि वृक्क में जो होता है वो होता है निस्यंदन एकक यानी कि नेफ्रॉन वृक्काणु। फुफ्फुस की तरह ही पतली भित्ति वाली रुधिर कोशिकाओं का गुच्छ होता है। तो यहाँ पर क्या होता है, इसमें रुधिर केशिकाएं बहुत सारी पतली पतली नलिकाएं होती हैं, इनका एक गुच्छा होता है, जैसा कि अगले पेज पर आप देख पा रहे हैं। ये रहा, ठीक है, किस प्रकार से आपको दिखाई दे रहा है, ये पतली केशिकाएं नलिकाएं जो है उस प्रकार से होती हैं। वृक्क में प्रत्येक केशिका गुच्छ एक नलिका के कप के आकार के सिरे के अंदर होता है। देखो ये जो केशिकाओं का गुच्छ नहीं है, ठीक है, ये गुच्छा जो है ये कप के आकार के, अब देखो यहां से आपको एक चीज याद रखनी है, बता दूं मैं, ये दूसरा क्वेश्चन शुरू हो गया है। ठीक है, कहां से? यहां से आपको करना है याद, ये ये यहां से अंडरलाइन कर लीजिएगा, दूसरा क्वेश्चन शुरू हो गया है। वृक्काणु की संरचना या नेफ्रॉन की संरचना का नामांकित चित्र बनाते हुए वर्णन कीजिए। ठीक है, ये आपको यहां से अगले पेज का जो चित्र है वो बनाना है और यहां से इसको आपको समझना है कि वृक्क के अंदर क्या होते हैं, निस्यंदन एकक होते हैं और ये फुफ्फुस की तरह होते हैं, बहुत पतली भित्ति वाले होते हैं और इनमें केशिकाओं का गुच्छ होता है। और वृक्क में प्रत्येक केशिका गुच्छ, गुच्छ यानी गुच्छा, ठीक है, केशिका यानी कि पतली नलिका को केशिका कहते हैं। केशिका नाम क्यों पड़ा? केस यानी कि बाल होता है, बाल या केस बोल दीजिए, बाल जितने पतली होती है नलिकाएं, ठीक है, तो ये केशिका गुच्छ बनाती है, एक गुच्छा बनाती है और नलिका के आकार के सिरे के अंदर होता है। कप के आकार, देखो कप का आकार कहाँ है, चित्र में देखिएगा, आपको पहले ही मैं चित्र समझाता हूं। चलिए अपन पहले चित्र समझते हैं। ये आपको जो पीले रंग का जो भाग दिखाई दे रहा है, ठीक है ना, येलो कलर में, ये कप के आकार का है, इसको बोमन संपुट कहते हैं। और इसके अंदर ये जो वृक्क की जो धमनी की शाखा आ रही है, ये इसके अंदर इस प्रकार से घूम करके बार बार पतली नलिका होती है, एक गुच्छ बनाती है, जिसको कोशिका गुच्छ कहते हैं या केशिका गुच्छ कहते हैं, अंग्रेजी में इसको ग्लोमेरुलस कहते हैं। तो बन गया केशिका गुच्छ, ठीक है। यहां क्या होगा, जो वृक्क धमनी के द्वारा जो रक्त में यूरिया घुली हुई है वो यहां पहुंचती है। कहां? बोमन संपुट पे, इसका नाम बोमन संपुट है, जो कप के आकार का है, ठीक है, ये बोमन संपुट।
यहाँ यूरिया पहुंचेगी और इस यूरिया को छान करके अलग कर दिया जाएगा निस्यंदन के द्वारा। निस्यंदन कहते हैं छानने को, ठीक है। तो बोमन संपुट के अंदर जो केशिका गुच्छ है वहां से क्या होता है, रक्त से यूरिया अलग हो जाती है और ये यहाँ पर इस नलिका में आ जाएगी। इस नलिका में घूमते घूमते ये जो है यहाँ इस प्रकार से आगे देखो पहुंच रही है ना, ऐसे आएगी ये जो पीले रंग की नलिका ना इसके अंदर, और यहाँ से होते होते ये यहाँ फिर इस नलिका में घूम फिर करके ये इस नलिका में पहुंचेगी जिसका नाम है संग्राहक नलिका। इस संग्राहक नलिका से या यहाँ पर जो है ये अपने एक वृक्काणु की संरचना बताई है। ऐसे बहुत सारे वृक्काणु हैं, नेफ्रॉन है, ये सारे के सारे संग्राहक नलिका जो है वो कहाँ खुलती है, मूत्र वाहिनी में खुलती है और मूत्र से यूरिया को बाहर निकाल दिया जाता है, मूत्र बन जाता है, ठीक है। तो छानने का जो काम है यानी कि मूत्र से यूरिया को जो अलग करने का काम है वो होता है बोमन संपुट के अंदर, इस कप के अंदर, पहली बात। लेकिन होता क्या है कि इसमें कुछ आवश्यक पदार्थ जैसे पानी है, खनिज लवण है, वो भी छन करके आ जाते हैं, ग्लूकोज वगैरह है, तो उनको पुनः अवशोषित करने की आवश्यकता होती है, क्योंकि शरीर से पानी निकल जाएगा तो पानी की कमी हो जाएगी, ग्लूकोज निकल जाएगा, जो अपने भोजन किया था, भोजन को पचाया था, ग्लूकोज बना था, तो अपने शरीर को नुकसान होता है। तो ये जो आवश्यक पदार्थ हैं इनको शरीर से बाहर नहीं निकलना है, इसलिए इनका पुनः अवशोषण कर लिया जाता है, दोबारा अवशोषित कर लिए जाते हैं। और अवशोषण करने के लिए देखो यहाँ पर जो नलिका, जो लाल रंग की नलिका है जो लिपटी हुई है बाहर, ठीक है, ये पुनरावशोषण का काम करती हैं और जल और खनिज लवण, ग्लूकोज वगैरह जो है वो पुनः शरीर के अंदर अवशोषित कर लिए जाते हैं। क्लियर? तो चलिए अब अपन समझते हैं इस पूरी बात को जो किताब में लिखा हुआ है कि वृक्क में क्या होते हैं, प्रत्येक केशिका गुच्छ एक नलिका के कप में होता है, कप यानी कि बोमन संपुट के अंदर होता है, जैसा कि अभी चित्र में आपको बताया गया था। मैं चलिए आपको उस चित्र पे ले चलता हूं क्योंकि अपन को ये बार बार चित्र समझना होगा, ठीक है। ये कप इसकी बात कर रहा है, कप की, बोमन संपुट की, ठीक है। फिर आगे पढ़ते हैं। यह नलिका छने हुए मूत्र को एकत्रित करती है। कौन सी नलिका? जो अभी चित्र में अपने दिखाया था, ये नलिका, ये संग्राहक नलिका जो ना अंत में जो आकर के संग्राहक नलिका बनाती है। इस प्रकार से बहुत सारी, इधर से भी बोमन संपुट से छन करके आ रहा है, ये बोमन संपुट से छन करके इसमें आ रहा है, ठीक है। एक वृक्काणु इधर और है, ये नलिका, ये संग्राहक नलिका यहाँ आकर के खुलती है। तो बहुत सारी संग्राहक नलिकाएं जो इस प्रकार से इकट्ठी होकर के ये मूत्रवाहिनी में खुलती हैं। ये नलिका छने मूत्र को एकत्रित करती है चित्र छह पॉइंट चौदह के अंदर। प्रत्येक वृक्क में अनेक निस्यंदन एकक होते हैं जिन्हें वृक्काणु या नेफ्रॉन कहते हैं। देखो मैंने बताया ना, प्रत्येक किडनी में दोनों किडनियां हैं, दो किडनी है, बाईं और दाईं, दोनों में लाखों की संख्या में ये वृक्काणु या नेफ्रॉन पाए जाते हैं, जो कि वृक्काणु की संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई कहलाते हैं।
जो आपस में निकटता से पैक रहते हैं, यानी कि आपस में बहुत सारे लाखों की संख्या में होते हैं। प्रारंभिक निस्यंद में, निस्यंद यानी कि जो पदार्थ छन करके आया है, जैसे मान लीजिए यहाँ पर ये जो वृक्क की धमनी आकर के इसमें खुलती है, रक्त के अंदर यूरिया घुली हुई है, ये जो धमनी है, नलिका है, इसमें रक्त है और रक्त में क्या घुली हुई है, यूरिया। तो ये यूरिया यहाँ पर छनेगी किसमें, बोमन संपुट के अंदर, किसके द्वारा, केशिका गुच्छ के द्वारा ग्लोमेरुलस में से छन जाएगी। तो ये छन करके यानी कि निस्यंदन के द्वारा ये जो पदार्थ इस नलिका में पहुंचेगा, ठीक है, आगे जो नलिका है इस नलिका में जो पदार्थ छन करके पहुंचता है उसमें मुख्य रूप से तो होती है यूरिया, और यूरिया के साथ में कुछ पदार्थ भी होते हैं, जैसे कौन कौन से, ग्लूकोज है, अमीनो अम्ल है, लवण है, प्रचुर मात्रा में पानी भी होता है, ठीक है। तो यहाँ पर यह बात हो रही है जो प्रारंभ के अंदर जो पदार्थ छन करके आया है उसको कहते हैं निस्यंद। क्या कहते हैं उसको, निस्यंद। तो ये निस्यंद के अंदर यूरिया तो है ही है, यूरिया को तो बाहर निकालना है, उसके साथ में ग्लूकोज भी है, अमीनो अम्ल भी है, खनिज लवण और जल भी होता है। जैसे जैसे मूत्र इस नलिका में प्रवाहित होता है इन पदार्थों का चयनित पुनरावशोषण हो जाता है, क्योंकि ये पदार्थ शरीर से बाहर निकल जाएंगे अगर मूत्र के साथ तो शरीर को नुकसान होगा, हानि हो जाएगी, क्योंकि ग्लूकोज भी काम की चीज है, पानी भी काम की चीज है, खनिज लवण भी बहुत काम के हैं अपने शरीर के अंदर, इसलिए इनको पुनरावशोषण कर लिया जाता है। कौन करेगा, ये जो बाहर जो नलिका ये आ रही है ना शिरा, ये शिरा इसके चारों तरफ लिपटी होती हैं और ये इसको पुनः अवशोषित कर लेती हैं, जल को, खनिज लवण को इत्यादि पदार्थों को। जल की मात्रा पुनरावशोषण शरीर में उपलब्ध अतिरिक्त जल की मात्रा पर तथा कितना विलेय वर्ज्य पदार्थ जो है उत्सर्जित करना उस पर निर्भर करता है। यानी पानी हमको शरीर से बाहर कितना निकालना है। हमारे शरीर में अगर बहुत ज्यादा पानी पहले से अपन बार बार पानी पी रहे हैं तो कोई बात नहीं, पानी बाहर निकल सकता है, चाहे निकलने दो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो इस पर निर्भर करता है कि हमारे शरीर के अंदर अगर पानी की कमी है, हमें पानी पिए लंबा समय हो गया है, पानी की प्यास लगी हुई है, तो उस समय यहाँ पर क्या होगा, शरीर के अंदर पानी को नियंत्रित करने के लिए ये जो नलिकाएं हैं ये बहुत ज्यादा मात्रा में पानी को अवशोषित कर लेंगी, ठीक है। प्रत्येक वृक्क में बनने वाला मूत्र एक लंबी नलिका मूत्र वाहिनी में प्रवेश करता है। देखो संग्राहक नलिका में जो मूत्र बना है, एकत्रित हुआ है, वो अंत में कहां पहुंचेगा, संग्राहक नलिका में पहुंचेगा। संग्राहक नलिका कौन सी है, ये वाली, ये वाली, ये संग्राहक नलिका है, ठीक है। तो यहाँ क्या लिखा है, प्रत्येक वर्ग में बनने वाला मूत्र लंबी नलिका मूत्र वाहिनी में प्रवेश करता है। तो मूत्र वाहिनी कौन सी है, देखो मूत्र वाहिनी ये है, ये यहाँ पर संग्राहक नलिका, जैसे मैं यहाँ बनाना हूँ चित्र इसको, ये मैंने बना दिया वृक्काणु, ठीक है, एक वृक्काणु बनाया, तो यहाँ से इस संग्राहक नलिका से होता हुआ मूत्र वाहिनी में आ जाएगा। ये दूसरा वृक्काणु और है, किडनी के अंदर ही है, ठीक है, यहाँ जगह नहीं इसलिए उसको बाहर बना रहा हूँ मैं। इसी प्रकार से इसके अंदर भी वृक्काणु है, ये वृक्काणु नेफ्रॉन नलिका है ना, ये ये वाली, तो यहाँ से मूत्र आ जाएगा। तो ये यहाँ पर जो अंतिम जो भाग है, ये ये यहाँ पर जो है ये संग्राहक नलिका है, ये संग्राहक नलिका है। तो इस संग्राहक नलिकाएं जो है सारी, बहुत सारी जो है, ये अपना मूत्र वाहिनी में रक्त जो मूत्र है उसको उत्सर्जित कर देती हैं। आगे लिखा है, मूत्रवाहिनी में प्रवेश करता है जो वृक्क को मूत्राशय में जोड़ती है। और मूत्रवाहिनी कहाँ खुलती है आपको पता ही है, ये मूत्रवाहिनी आकर के मूत्राशय में खुलती है। तो ये इस प्रक्रिया से अपन इसको समझा अपन ने। चलिए आगे देखते हैं। मूत्राशय में मूत्र भंडारित रहता है, यानी कि स्टोर रहता है, जब तक कि फैले हुए मूत्राशय का दाब मूत्र मार्ग द्वारा उसे बाहर न कर दिया जाए। क्योंकि मूत्राशय जो है ब्लेडर की तरह होता है, जिस प्रकार से फुटबॉल में ब्लेडर होता है ना, वैसे फूल सकता है, फैलता है। जब मूत्र नहीं होता तो छोटा होता है, जब जो जो इसमें मूत्र आएगा तो ये फूल करके बड़ा हो जाता है और ये दाब डालेगा और ये दाब डालता है तो उससे क्या होता है, मूत्र को बाहर निकाल देते हैं, ठीक है। और ये दाब कब डालता है, जब मस्तिष्क संदेश देता है, ठीक है। तो मूत्राशय एक पेशी अंग है, पेशी का बना हुआ है, ठीक है। अतः यह तंत्रिका नियंत्रण में है, यानी कि तंत्रिका इसको कंट्रोल करती है, मस्तिष्क का इसका नियंत्रण करता है। इसकी चर्चा हम कर चुके हैं। परिणाम स्वरूप हम प्राय मूत्र निकासी को नियंत्रित कर लेते हैं, यानी कि मूत्र को बाहर निकालने को अपन नियंत्रित करते हैं, हमारे कंट्रोल में होता है। तो इस प्रकार से आज के इस वीडियो में हमने वृक्क के की संरचना, यानी कि मानव उत्सर्जन की उत्सर्जन तंत्र की संरचना के बारे में समझा। और दूसरा जो क्वेश्चन बनता है वो बनता है मानव उत्सर्जन तंत्र की इकाई, यानी कि वृक्काणु या नेफ्रॉन की संरचना के बारे में और इसकी कार्य प्रणाली के बारे में। तो ये दो क्वेश्चन बनते हैं, दोनों क्वेश्चनों को अपन को इससे यहाँ पर समझने में आसानी होगी। आपने इसको ध्यानपूर्वक समझा, धन्यवाद।